हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं class 10th Trigonometry का Exercise 8.4 का क्वेश्चन नंबर सेकंड, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपके बोर्ड एग्जाम के हिसाब से देखा जाए तो। तो देखिए आज इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखो क्वेश्चन क्या है, हमको प्रूफ करना है cos A upon one plus sine A plus one plus sine A upon cos A किसके इक्वल होता है, टू सेक ए के इक्वल होता है। तो अगर हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करें, ठीक है, आगे इसमें फॉर्मूले पुट करके या फिर इसको एलसीएम लेकर सॉल्व करें तो हमको क्या मिल जाएगा, टू सेक ए मिल जाएगा। तो देखिए करते हैं सॉल्व। सबसे पहले क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे, एल एच एस लिख दिया मैंने। तो एलसीएम कैसे लेते हैं ऐसे फ्रैक्शंस का, अपॉन में जो भी है, ठीक है, न्यूमिनेटर में डिनोमिनेटर में जो भी है उनको आपस में मल्टीप्लाई कर दो और बाकी क्या कर दो, क्रॉस में भी मल्टीप्लाई कर दो। तो पहले क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, cos A into cos A क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर ए प्लस, ठीक है, one plus sine A into one plus sine A क्या हो जाएगा, वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर। देखो one plus sine A into one plus sine A दोनों सेम चीज़ें हैं और सेम चीज़ों को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो स्क्वायर हो जाता है, ठीक है, जैसे x into x x square, a into a a square, तो वैसे ही one plus sine A into one plus sine A one plus sine A का होल स्क्वायर। अपॉन में क्या है, अपॉन में क्या कर देते हैं, सेम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, one plus sine A into cos A क्या हो जाएगा, इनको मल्टीप्लाई कर देंगे, one plus sine A into cos A, ठीक है। अगर इसको आगे देखा जाए, सॉल्व करें तो देखो ऊपर क्या है, कॉस स्क्वायर ए, तो कॉस स्क्वायर ए सेम रहेगा, plus one plus sine A का होल स्क्वायर है, तो वन प्लस साइन ए का whole square, A plus B का होल स्क्वायर लगाएंगे इसमें, तो ए क्या है, वन है, तो वन का स्क्वायर प्लस बी क्या है, साइन ए, तो इसको लिखेंगे हम साइन ए का साइन स्क्वायर ए, ठीक है, बी स्क्वायर यानी कि साइन ए का स्क्वायर यानी कि साइन स्क्वायर ए, ठीक है, प्लस टू ए भी होता है, ए क्या है वन है, टू इंटू वन टू ही होगा, और बी क्या है साइन ए यानी कि टू साइन ए, ठीक। इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर से ओपन कर दिया है। अब देखो अपॉन में क्या है, अपॉन में एज इट इज उतार देता हूं मैं, क्या है one plus sine A into cos A, ठीक है, समझ गए। अब देखो इसको क्या है, कॉस स्क्वायर ए और साइन स्क्वायर ए क्या होता है हमारे पास, मिलकर क्या बनाते हैं, cos square A plus sine square A का वैल्यू क्या होती है, वन होती है, ठीक है, तो वन रख दिया मैंने, ठीक है, कॉस स्क्वायर ए और साइन स्क्वायर ए की जगह वन रख दो, फिर प्लस क्या है, वन का स्क्वायर तो वन ही होता है, फिर ये तो हो गया, इन दोनों की जगह मैंने वन रख दिया है, तो अब क्या बचा हमारे पास, सिर्फ प्लस टू साइन ए, ठीक है। अब देखो अपॉन में मैं एज इट इज उतार देता हूँ, जो लिखा है one plus sine A into cos A, ठीक है। अगर इसको फर्दर सॉल्व करें तो ये देखो ये वन प्लस वन क्या होगा, टू होगा, one plus one two plus two sine A ऊपर बचेगा, ठीक है, अपॉन में क्या रहेगा, एज इट इज उतारते हैं, one plus sine A into cos A, ठीक है। आप देखो ऊपर से यहाँ पर टू कॉमन ले सकते हैं हम, अगर टू को कॉमन ले तो अंदर क्या बचेगा, वन बचेगा यहाँ पर, प्लस क्या बचेगा, साइन ए, और अपॉन में क्या रहेगा, एज इट इज उतार देंगे, one plus sine A into cos A, ठीक है। अब देखो वन प्लस साइन ए नीचे भी है और वन प्लस साइन ए ऊपर भी है, दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगी, तो हमारे पास क्या बचेगा, टू अपॉन कॉस ए, ऊपर टू बचा नीचे कॉस ए बचा। अब देखो हमारा, हमको पता है कॉस ए क्या होता है, सेक ए के, वन अपॉन सेक ए के इक्वल होता है, तो टू अपॉन कॉस ए को क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन सेक ए लिख सकते हैं, ठीक है। और ये सेक ए कैसे होता है, इससे मल्टीप्लाई होता है, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, टू सेक ए, ठीक है, समझ गए। और ये हमारा क्या था, आर एच एस था, ठीक है। हमने लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व किया और हमको लास्ट में क्या मिल गया है, हमारा राइट हैंड साइड मिल गया। देखो हमको टू सेक ए ही प्रूफ करना था ऊपर, ठीक है। ये देखो हमको लास्ट में आंसर क्या, इसको किसके इक्वल आना था, टू सेक ए के इक्वल आना था, और वो हमारा आ चुका है।